जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel stand BPSC में। Bihar Anm को लेकर बात करेंगे, क्योंकि Bihar Anm में कई लोग कन्फ्यूजन है कि भाई इसका डेट पे डेट मिल रहा है, सुनवाई क्यों नहीं हो रहा है, आखिर रीज़न क्या है, क्या कारण हो सकते हैं, आखिर जो बार बार जो डेट मिल रहा है वो एक्सटेंड क्यों हो रहा है, तो इस पर बात करने वाले हैं। ठीक है, हमको ज़्यादा घुमा फिरा कर बात करने की आदत नहीं है, ये कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ये वो, हमको उससे भी उतना नहीं। ठीक है, हम सोशल मीडिया पर इसलिए हैं कि जो ऑथेंटिक चीज़ें हैं वो जो हम बता रहे हैं वहाँ तक पहुँच जाए, मेरा मकसद ये है। देखिए, पहले तो एस एल पी ए का बात करेंगे। कई लोगों को दिमाग में ये कंफ्यूज होगा कि हम ज़्यादा एस एल पी ए कर रहे हैं या करेंगे या कर दिए हैं तो उससे बेनिफिट मिल जाएगा केस में, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। ठीक है ना, एस एल पी ए का यहाँ कोई रोल नहीं है। एस एल पी ए आप दस कीजिए चाहे पचास कीजिए, जो टॉप होता है केस उसी का सुनवाई होता है। हालांकि यहाँ पर एक केस टॉप है और टॉप केस के साथ बिहार सरकार का जो आगमन हुआ है वो टॉप केस के साथ बिहार सरकार के भी केस को वैल्यू दिया जाएगा। ठीक है ना, जितने केसेस हैं उसमें आप जितना भी एस एल पी ए कीजिए, दस गो और कर दीजिए, लेकिन फ़र्क केस पर कोई नहीं पड़ने वाला है। क्यों नहीं पड़ने वाला है भाई? कि केस आपका लीड एक है, लीड एक है और बाकी जितने भी केस होंगे आप और भी कर रहे हैं तो उसको सुनवाई कनेक्ट कर दिया जाएगा सुनवाई के लिए। अब देखिए, एक एडवोकेट है, नाम नहीं लेंगे, क्षमा चाहते हैं हम बार बार वीडियो में कई सारे एडवोकेट को नाम ले लिए हैं, आ, लेकिन नाम नहीं आ, लेंगे। अब सुप्रीम कोर्ट में एडवोकेट हैं, सीनियर एडवोकेट, शायद कई लोगों को मालूम भी होगा। जब उनसे आप बात करेंगे तो इस केस में जानते हैं कोई रिलेटिविटी, कितना भी आप कंटेंट जुड़ा लीजिए इस केस से रिलेटेड, आपको बेनिफिट कुछ ज़्यादा नहीं मिलने वाला है। क्यों नहीं ज़्यादा मिलने वाला है भाई? यहाँ पे लड़ाई नियमावली की है। ठीक है ना, अगर आप सो गए हैं और चीज़ों को नहीं जान रहे हैं तो फिर से आंख खोल कर सुन लीजिए, कान खोल कर भी सुन लीजिए कि इस केस में सिर्फ लड़ाई और लड़ाई नियमावली की है, नियम को लेकर है, अमेंडमेंट को लेकर नहीं। ठीक है, नियम की लड़ाई है कि क्या जो ये नियम है इसमें संशोधन करने का अधिकार बिहार सरकार के पास है तो कैसे है, कैसे है? क्या बिहार सरकार के पास पहले से ऐसा पावर है कोई कि वो संशोधन कर सकता है? अगर उसके पास पावर नहीं रहता तो संशोधन क्यों करता? ये चीज़ है। अगर नियमावली की लड़ाई है तो नियम जो पहले आया है क्या उसकी वैलिडेशन होने चाहिए या जो बाद में बिहार सरकार ने अलाउ किया है या उसका होना चाहिए? ये भी चीज़ें हैं। अब कन्फ्यूजन में है कि लोग डेट पे डेट क्यों बढ़ रहा है भाई। देखिए, डेट इसलिए बढ़ रहा है कि इसमें एक दो एस एल पी ए हो गया है, ठीक है ना, और वो कंप्लीट नहीं हुआ है। कंप्लीट कब बोलेंगे आप? कंप्लीट कब बोलेंगे? जब ऐसा लगेगा कि उस केस में कंप्लीट के साथ डिफेक्ट फ्री हो गया, उसके डिफेक्ट फ्री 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 नहीं हुए हैं, कई केस हैं। बाकी और भी कई ऐसे केसेस हैं जो पूरी तरह कंप्लीट हो गए हैं और वो सुनवाई के कगार पे हैं, ठीक है, जिनकी सुनवाई जल्दी होने की संभावनाएं व्यक्त किया जा रहा है। अब देखिए इसमें क्या होगा भाई, जो बिहार सरकार का केस है, बिहार सरकार को पहले ही बोल दिया गया है कि क्या, कि आप एफिडेविट के जरिए कई ऐसी चीज़ें हैं जिसने आप उसमें मेंशन, आपकी बातें मेंशन नहीं हुई है, आप जो संशोधन किए हैं, ठीक है, उसमें क्वालिफाई एग्जाम का कहीं बात नहीं है, कहीं जिक्र नहीं है, तो उसको मेंशन करने के लिए आपको बार-बार बोला गया है कि आप एफिडेविट लगाकर आप अपनी बातों को रखिए। ऐसे मुख से बोले हुए बातों का कोर्ट में वैल्यू तो नहीं होता है, इसलिए बिहार सरकार को ये करना है कोई एफिडेविट के बदौलत वो क्वालिफाई का जिक्र करेगा कि हम 2023 नियमावली के तहत ये किए। अब देखिए सबसे बड़ा चीज़ एक और चीज़ है दोस्तों, स्टूडेंट या कॉन्टैक्ट बेसिस या क्वालिफाई, ये दोनों लोग पेराए हैं और पेरा रहे हैं। गलती किया कौन? बिहार सरकार। बिहार सरकार में कई ऐसी पार्टियां हैं, बीजेपी लीजिए, आरजेडी लीजिए, ठीक। जब आरजेडी और जेडीयू का गठबंधन था तो उन लोगों ने ये सब चीज़ें किया, ठीक है। फिर बीजेपी आती है, बीजेपी अपना जो भी एक्टिविटी है वो करती है, यानी यहाँ पर जो भी लड़ाई है दो दल की लड़ाई है। कोई दल ऐसा सोच रहा था कि ये हमारे नेतृत्व में हो कंप्लीट, और कई दल ऐसा सोच रहे थे कि ये हमारे दल के नेतृत्व में हो। इन दोनों दलों के चलते यहाँ पर स्टूडेंट इतना घसीट आ गए हैं, इतना पिरा गए हैं कि मानसिक रूप से मेंटली डिस्टर्ब हो गए हैं बहुत ज़्यादा। क्योंकि आपको मालूम है दोस्तों कि एक बिहार में जहाँ पर हम लोग बिलोंग करते हैं, बिहार जैसे राज्य में, वहाँ पर सरकारी नौकरी का कितना क्रेज है। क्यों नहीं क्रेज होगा भाई? यहाँ पर इंडस्ट्री नहीं है, फैक्ट्री नहीं है, जो लोग भी नेतृत्व करते हैं, लीडरशिप में हैं, वो क्या करते हैं? उनकी सरकार पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, एक पार्टी बन गया तो पंद्रह से बीस साल तक अपना राज करेगा, ठीक। तो वो तो करेगा ही, आखिर उसको मालूम है कि अगले बार हम भी जीतेंगे, तो हम क्यों ये सब करें, लोग ज़्यादा बेरोजगार रहेंगे तो हम फ़ायदा उठाएंगे, और यही लोग कर रहा है। सबसे ज़्यादा अगर किसी का शोषण हो रहा है तो स्टूडेंट का हो रहा है। स्टूडेंट में गर्ल्स एंड बॉयज़ सब आएंगे, सब लोग पेरा रहे हैं। इसलिए अगर इस बार विधानसभा का चुनाव होता है तो भाई ठान लीजिए लोग, अगर आपको नौकरी नहीं मिलता है, चाहे आप कॉन्टैक्ट बेसिस हैं तो आप भी सवाल करेंगे, और आप क्वालिफाई हैं तो आपको तो और ज़्यादा सवाल करना है कि आपने बोला, आप लोग बोलते हो कि पढ़ाई करो, ठीक, पढ़ाई करो, दिन रात एक कर कर एग्ज़ाम निकाला जाता है, कितने मुश्किल से एक एग्ज़ाम निकलते हैं, और वो सब एक्टिविटी, वो सब प्रक्रियाएं करने के बाद, उस कगार से गुजरने के बाद जब हम फाइनल स्टेज पर आते हैं तो हमें नौकरी नहीं दिया जाता है।
और हमें कोर्ट कचहरी का जिस उम्र में पढ़ना चाहिए, शादी विवाह करना चाहिए, इंजॉय करना चाहिए, उस उम्र में कोर्ट कचहरी का लोग चक्कर काट रहा है। इफेक्ट है, ये वास्तविकता है। आप देख रहे हैं, घसीटा रहे हैं, तो इसमें जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार आपका नहीं है, इसमें स्टूडेंट का कहीं से भी जुगाड़ गलत नहीं है। अब देखिए, कई ऐसे मंत्री हैं बिहार में, जैसे स्वास्थ्य मंत्री ले लीजिए, मंगल पांडे की बात कीजिए, भाई वो तो इतने बड़े फेंकू नेता है कि पैंसठ हज़ार, पैंतालीस हज़ार घोषणा कर दिया गया, पैंतालीस हज़ार की हम जल्द ही बहाली की प्रक्रियाएं निकालेंगे निकालेंगे, लेकिन क्या सपने दिखाने वाली बात वो लोग भी कर रहा है, कुछ हुआ नहीं। नोटिस पे नोटिस निकाले, सिर्फ अखबार में एडवर्टाइजमेंट कर रहा है लोग, अखबार में प्रदर्शिता कर रहा है लोग कि हम जल्द ही बहाली निकाल रहे हैं। तो ये सब चीज़ें भी हैं जो एक तरह से स्टूडेंट को मुंह पर जाकर और छीनने वाली बात हो रही है, सपने दिखाने वाली बात। तो ये सभी चीज़ें हैं और जवाब दीजिएगा इस बार आप लोग भाई, ठीक है ना। वोट का इतना पावर होता है ना, वोट बैंक का, कि आप अच्छे से अच्छे लोगों को भी सबक सिखा सकते हैं। और कोई आपके द्वारे दरवाजे पर वैसे उस पार्टी का नेता भी आएगा तो उसे सवाल ज़रूर पूछिएगा, और ख़ासकर आप महिला हैं, ठीक है ना। बोलता है लोग कि महिला सशक्तिकरण की बात, महिला सशक्तिकरण की बात सिर्फ नाम के लिए है। कोई आपके लिए आवाज़ उठाया नहीं, कोई नेशनल लेवल पर नहीं आवाज़ उठाया। छोटे मोटे यूट्यूबर, हम लोग, कुछ लोग मिलकर आवाज़ उठाएं, कहाँ तक सफल हुआ? सफल ना के बराबर हुआ। हालांकि सरकार को ये बात मालूम है कि ये लोग एक्टिविटी कर रहा है, लेकिन कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा है। तो घसीटा पिरा रहे हैं हम लोग। और बाकी का जो आपका तेईस सितंबर को हेयरिंग का अनाउंस किया गया है, तेईस सितंबर को लेकर, देखिए क्या फाइनल होगा कि नहीं होगा, ये भी कोई एक्टिविटी नहीं है। हाँ, सीरियल नंबर मिल गया है, सीरियल नंबर मिल गया है तो सीरियल नंबर के बदौलत आपका सीरियल नंबर 77 दिखा रहा है, तो आप उम्मीद जाहिर कर सकते हैं। लॉन्ग है, काफ़ी ज़्यादा पीछे है, लास्ट में, यानी चार बज चार भी बज सकते हैं और नहीं भी हो सकता है सुनवाई, फिर इसको एक्सटेंड कर भी दिया जा सकता है, क्योंकि सीरियल नंबर सतहत्तर है और एक दिन में सतहत्तर केसों की सुनवाई करना बहुत मुश्किल होता है, वो भी सुप्रीम कोर्ट जैसे न्यायालय में। तो देखिए क्या होता है, हो सकता है जल्द इसको एक से दो दिन में इसको भी एक्सटेंड कर दिया जाए, लेकिन कई ऐसे चीज़ें हैं जो काउंटर एफिडेविट पेश करने के लिए बोला गया था, अभी कई लोगों ने पेश नहीं किया है। केस कंप्लीट हो चुके हैं और लगभग सबको कनेक्ट कर कर सीरियल नंबर प्रोवाइड कर दिया गया है, लेकिन वो सीरियल नंबर इतने पीछे हैं कि आप तेईस सितंबर को कल्पना नहीं कर सकते हैं कि आपका सुनवाई हो ही जाए।
हो ही जाए। सीरियल नंबर काफ़ी ज़्यादा मिल गया है, पीछे है। तो खैर आप देख लीजिए क्या होता है। अगर उस दिन कुछ हो जाए तो ठीक है, नहीं तो कुछ लोग बोल रहे हैं कि तेईस सितंबर को ही रफा दफा केस हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तेईस सितंबर को केस कैसे रफा दफा हो जाएगा, ये इंतज़ार कीजिए नवंबर दिसंबर तक, ठीक है। जो लोग केस लड़ रहे हैं, बड़े बड़े एडवोकेट हैं, उनसे भी आप पूछ लीजिए। यूट्यूब पर थोड़ा कम ध्यान दीजिए, यूट्यूबर से बचिए, ठीक। ऑथेंटिक चीज़ें जो लोग बता रहे हैं उन एक दो देख लीजिए वीडियो, दिन भर पिराने की ज़रूरत नहीं है, दो तीन घंटे पढ़ाई भी करने की आपको ज़रूरत है। पढ़ाई नहीं करेंगे दिल छोटा हो जाएगा, पढ़ने का बिल्कुल भी मन नहीं करेगा। इसलिए आप स्टूडेंट हैं तो रोज़ दो से तीन घंटे आपको पढ़ना है। अगर आपका एग्ज़ाम नज़दीक आ गया है तो सारी दुनियादारी छोड़कर आप अपने स्टडी पे फोकस कीजिए, ठीक। पढ़ेंगे तभी कुछ होगा। आप सोचेंगे कि हम इधर उधर की बातों से लेकर पैरवी है, वो है, this that है, इसके बदौलत नौकरी हो जाएगा, तो ये भी अब भूल जाइए, क्योंकि बिहार सरकार ने यह घोषणा कर दिया है कि कोई भी धांधली रूप से पकड़ा गया तो पाँच करोड़ रुपये की, एक करोड़ या शायद ऐसे ही एक करोड़ या दो करोड़ रुपये का जुर्माना है और दस साल का सज़ा है। प्लस में आप तीन साल तक किसी भी एग्जाम में नहीं बैठ पाएंगे अगर पकड़े जाते हैं तो। ये सब चीज़ें हैं। लेकिन बिहार है, बिहार में लोग पकड़े ही जल्दी नहीं जाते हैं और पकड़े जाते हैं तो वो लोग तो सज़ा भुगतते ही हैं, ठीक है। अभी डीजीपी का आपने सुना होगा 1.5 मिलियन, ठीक है ना, 1.5 मिलियन में बिहार का क्वेश्चन पेपर जो एजेंसी है उसके द्वारा उन्होंने डील कर लिया था, उन पर कानूनी कानूनी कार्रवाई हो रहा है। कई ऐसे पटना के टीचर हैं, शिक्षा माफिया हैं, उनके बदौलत देखिए क्या क्या हो रहा है, फिर आ रहे हैं स्टूडेंट लोग। तो ये सब चीज़ें हैं। पढ़ाई कभी कभी ऐसा दिल करता है क्या ना पढ़े, हम भी आप ही लोगों की श्रेणी में आते हैं, ठीक है ना। जब ये सब चीज़ें आदमी न्यूज़ में देखता है ना तो लगता है कि छोड़ छाड़ दे, लेकिन क्या कीजिएगा, बिहार सरकार ने एक नियम बनाया है जिसके बदौलत एक फिर से उम्मीद जग गया है कि अगर मेहनत से आदमी मेहनत करे तो सफलताएं मिल सकती है, ठीक है। और मेहनत से किसी भी चीज़ को हम हासिल कर सकते हैं। और ख़ासकर हम लोग जहाँ से बिलोंग करते हैं, जिस घर से बिलोंग करते हैं, उस घर में सिर्फ एक ही चीज़ है, एजुकेशन। एजुकेशन अच्छा से ग्रहण करेंगे तो उस एजुकेशन के बदौलत हम कहीं भी पहुंच सकते हैं, ठीक। तो फिर जैसा अपडेट होगा, हमें ऑथेंटिक चीज़ें मालूम होगा, ठीक, रिसोर्स से प्राप्त करेंगे तो फिर मैं आपको ज़रूर बताने का प्रयास करूँगा, ओके। तब तक के लिए आप मन छोटा ना करें। सुनवाई तेईस सितंबर को होगा, लेकिन लास्ट में होगा या नहीं भी होगा, डेट का इंतजार करेंगे, okay. Take care, bye bye. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें और देखते रहें STAND BPSC।